नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ Jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करेंगे pedagogy की क्लास रहेगी, pedagogy की क्लास नंबर फोर्थ रहेगी बाय Jaiswal sir. इस क्लास में हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे और आज का जो चैप्टर रहेगा आपका नया चैप्टर है और वह चैप्टर है आपका योजना, जो आपके सिलेबस में दिया गया है। और इसके पहले भी तीन पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी दे दिया गया है। और ये तीन पार्ट में हमने पाठचर्या का पूरा टॉपिक क्लियर कर दिया है। आज हम जो टॉपिक की बात करेंगे, योजना की बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को कंटिन्यू करते हैं, जिनमें से पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। पाठ्य योजना की आवश्यकता होती है प्रस्तुतिकरण के क्रम में, पाठ्यवस्तु के तत्वों का, शिक्षण क्रियाओं के स्वरूप का या उपरोक्त सभी का। सभी कमेंट कीजिएगा। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? पाठ्य योजना की जो आवश्यकता होती है वह आपके प्रस्तुतिकरण क्रम में भी होती है, पाठ्यवस्तु के तत्वों में भी होती है और शिक्षण क्रियाओं के स्वरूप में भी होती है। अर्थात उपरोक्त सभी जो ऑप्शन दिया गया है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, प्राचीन पाठ्य योजना दी। जो प्राचीन पाठ्य योजना है किसने दी थी? बी एस ब्लूम ने, किलपैट्रिक ने, हर्बर्ट ने या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी लोग जानते हैं प्राचीन पाठ्य योजना किसके द्वारा दी गई है। तो हम बात करेंगे हर्बर्ट की बात करेंगे। जी हाँ, यहाँ पे बी ऑप्शन, हर्बर्ट वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, मूल्यांकन पाठ्य योजना किसने दी? मॉरिसन ने, जॉन डीवी ने, ब्लूम ने या उपरोक्त सभी ने दी है। जी आप सभी का कमेंट आ चुका है। तो मूल्यांकन पाठ्य योजना किसने दी है? जब भी मूल्यांकन पाठ्य योजना की बात की जाती है हम बात करेंगे बी एस ब्लूम की बात करेंगे। उसके बाद आपका अगला प्रश्न है, मूल्यांकन पाठ्य योजना के पद होते हैं। पांच पद होते हैं, तीन पद होते हैं, छह पद होते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं होता। सभी बताइएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं कि मूल्यांकन पाठ्य योजना के कितने पद होते हैं। तो मूल्यांकन पाठ्य योजना के तीन पद होते हैं। कितने पद होते हैं मूल्यांकन पाठ्य योजना की बात करते हैं तो मूल्यांकन पाठ्य योजना के आपके तीन पद होते हैं। और कभी-कभी इन पदों का भी जिक्र पूछा जाता है, ठीक है।
तो चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पांचवा प्रश्न जो स्क्रीन पर है, पाठ्य योजना का मुख्य पक्ष क्या होता है? अदा, प्रक्रिया, प्रदा या उपरोक्त सभी होता है। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, सिलेक्शन एक सौ एक परसेंट पाना, एग्जाम को फतेह करना, एग्जाम को क्रैक करना, एमपी टेट में बल आना। तो पाठ्य योजना का जो मुख्य पक्ष होता है वह आपका कौन सा होता है? वह आपका अदा भी होता है, प्रक्रिया भी होता है और प्रदा भी होता है। अर्थात उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पाठ्य योजना की मुख्य जो क्रियाएं होती हैं वह प्रस्तुतिकरण है, मूल्यांकन है, शिक्षण उद्देश्य है या उपरोक्त सभी की बात करेंगे। तो पाठ्य योजना का जो मुख्य क्रियाएं होती हैं वह कौन-कौन सी होती हैं? तो पाठ्य योजना की मुख्य क्रियाओं में आपका प्रस्तुतिकरण भी होता है, मूल्यांकन भी होता है, शिक्षण के उद्देश्य भी होते हैं। अर्थात उपरोक्त सभी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ये तीनों आपके पाठ्य योजना की मुख्य क्रियाएं होती हैं, प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन और शिक्षण उद्देश्य की बात करेंगे। इसके साथ ही अगला प्रश्न है, पाठ्य योजना का मुख्य तत्व क्या होता है? पाठ्य वस्तु के तत्व होते हैं, सहायक सामग्री होता है, विधि एवं प्रविधियां होती हैं या उपरोक्त सभी होता है। तो पाठ्य योजना का जो मुख्य तत्व होता है आप सभी लोग जानते हैं वह कौन सा होता है। तो पाठ्य योजना का जो मुख्य तत्व होता है वह आपकी पाठ्य वस्तु के तत्व भी कहलाते हैं, विधि एवं प्रविधियां भी कहलाती हैं और सहायक सामग्री भी कहलाता है। तो पाठ्य योजना के ये तीनों हमारे मुख्य तत्व हो जाते हैं, अर्थात जो आपका उपरोक्त सभी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप प्रत्येक प्रश्न को आप लोग समझ रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। पाठ्य योजना में जो प्रस्तुतिकरण होता है वह हर्बर्ट पाठ्य योजना का है, मूल्यांकन पाठ्य योजना का, या इन दोनों का है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, पाठ्य योजना में जो प्रस्तुतिकरण होता है, जी हाँ, पाठ्य योजना में जो प्रस्तुतिकरण होता है वह किसको महत्व देता है? तो पाठ्य योजना में जो प्रस्तुतिकरण होता है वह आपके हर्बर्ट पाठ्य योजना को महत्व देता है। यहाँ पे प्रश्न आपका है किसको जो है यह महत्व देता है, ठीक है, तो हर्बर्ट पाठ्य योजना को यह महत्व देता है। पाठ्य योजना में प्रस्तुतिकरण हर्बर्ट पाठ्य योजना को महत्व देता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, पाठ्य योजना उद्देश्य केंद्रित होता है, परिषद पाठ्य योजना के दोनों ही, या ब्लूम पाठ्य योजना के, या कोई नहीं। सभी यहाँ पे कमेंट करते रहिए, लाइव क्लास के माध्यम से जुड़ते रहिए। पाठ्य योजना उद्देश्य जो केंद्रित होता है दोस्तों, वह आपके परिषद पाठ योजना और ब्लूम पाठ योजना दोनों के आधार पर होता है, इसलिए जो दोनों ही दोनों ही में दिया गया है तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन सही होगा दोनों ही में वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न दिया गया है, पाठ योजना वह शीर्षक है जिसमें शिक्षक कक्षा के अंतर्गत कुछ निश्चित उपलब्धियों को सुनिश्चित क्रियाओं के द्वारा प्राप्त करने का प्रयास करता है। यह परिभाषा दी गई, किसके द्वारा दी गई थी? एल बी सैंडर्स की, महात्मा गांधी की, बोसिंग की या हर्बर्ट स्पेंसर की बात कर रहे हैं। तो पाठ योजना वह शीर्षक है जिसमें शिक्षक कक्षा के अंतर्गत कुछ निश्चित उपलब्धियों को सुनिश्चित क्रियाओं के द्वारा प्राप्त करने का प्रयास करता है। यह जो परिभाषा दी गई थी यह आपकी परिभाषा बोसिंग के द्वारा दी गई थी। यहाँ पे आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पाठ योजना का सर्वप्रथम प्रमुख सोपान क्या होता है? विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण, सामान्यीकरण, प्रयोग या प्रस्तावना की बात करेंगे। तो पाठ योजना का सर्वप्रथम जो हमारा प्रमुख सोपान कहलाता है वह प्रमुख सोपान हमारा कौन सा कहला जाता है? वह कहलाता है प्रस्तावना। जी हाँ दोस्तों, इंट्रोडक्शन की बात करेंगे। पाठ योजना का सर्वप्रथम जो प्रमुख सोपान होता है वह होता है प्रस्तावना। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। इकाई पाठ योजना का मूल आधार क्या होता है? डाल्टन, बिनेटिका, इकाई पाठ्यक्रम या ठेका विधि की बात करेंगे। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, जब भी आपके इकाई पाठ योजना के मूल आधार का जिक्र होता है, एक ही ऑप्शन का चयन किया जा सकता है और वह ऑप्शन कौन सा है? इकाई पाठ योजना यानी इकाई पाठ्यक्रम की बात करेंगे। तो इकाई पाठ योजना का जो मूल आधार होता है वह आपका इकाई पाठ्यक्रम होता है। तो यहाँ पे हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पाठ योजना के अंतर्गत पाठ का जो मूल भाग होता है वह प्रस्तावना है, उद्देश्य कथन है, प्रस्तुतिकरण है या तुलना है। तो पाठ योजना के अंतर्गत पाठ का जो मूल भाग होता है वह हमारा कौन सा कहलाता है? आप सभी लोग जानते हैं, पाठ योजना के अंतर्गत पाठ का जो मूल भाग कहलाता है वह हमारा प्रस्तुतिकरण कहलाता है। पा से पाठ और पा से प्रस्तुतिकरण, अर्थात पाठ योजना के अंतर्गत पाठ का मूल भाग प्रस्तुतिकरण की बात करेंगे। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, प्रत्येक पाठ में विशिष्ट उद्देश्य जो होते हैं वह एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं, एक दूसरे से भिन्न होते हैं, एक दूसरे से लगभग एक समान होते हैं या एक दूसरे में थोड़ा बहुत भिन्न होते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं, आप लोग सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि प्रत्येक पाठ में जो विशिष्ट उद्देश्य होता है वह एक दूसरे से प्रकार में आपके क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रत्येक पाठ में विशिष्ट उद्देश्य होते हैं, जो उद्देश्य होता है वह एक दूसरे से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, क्योंकि सेम उद्देश्य तो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो उद्देश्य क्या होते हैं, भिन्न होते हैं।
इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, यदि पाठ योजना लंबी हो तो पाठ शिक्षण प्रारंभ से ही क्या होगा? मान लीजिए कोई पाठ योजना लंबी दी गई है, आपने डी एड बी एड में किया होगा, तो पाठ योजना जो लंबी हो तो पाठ शिक्षण जो प्रारंभ से ही क्या होता है, सरस होता है, प्रभावशाली होता है, ज्ञानवर्धक होता है या नीरस होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं यदि कोई पाठ योजना लंबी होती है उसमें पाठ जो शिक्षण प्रारंभ से ही हमारा किस प्रकार का हो जाता है, तो पाठ से प्रारंभ से ही हमारा ज्ञानवर्धक होता है। क्योंकि यदि पाठ योजना लंबी है तो पाठ शिक्षण प्रारंभ से ही ज्ञानवर्धक होगा। पाठ योजना लंबी है तो पाठ शिक्षण भी क्या होगा, प्रारंभ में ज्ञानवर्धक होता है। इसलिए हमारा सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो स्क्रीन पर दिया गया है कि नियम, निष्कर्ष, परिणाम तथा सिद्धांत के निर्धारण हेतु पाठ योजना के अंतर्गत निम्नांकित पद होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो नियम, निष्कर्ष, परिणाम या सिद्धांत के निर्धारण हेतु पाठ योजना के अंतर्गत जो पद होता है, क्या वह पूर्व ज्ञान है या प्रस्तावना है, सामान्यीकरण है या प्रस्तुतिकरण है। चारों शब्द आपने पढ़े हुए हैं, चारों शब्द आपके पढ़े हुए हैं, लेकिन जो इस प्रश्न का सही सटीक उत्तर हमें बताता है कि नियम, निष्कर्ष, परिणाम या सिद्धांत के निर्धारण हेतु पाठ योजना के अंतर्गत जो पद हमारा कहलाता है वह हमारा कौन सा कहलाता है, वह कहलाता है सामान्यीकरण। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे। नो डाउट, आई होप आप सभी लोग समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न इंटरेस्टेड प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। किसके अनुसार पाठ योजना में अभिप्राय जो होता है, जी हाँ, किसके अनुसार पाठ योजना में अभिप्राय उपलब्धियों की प्राप्ति के लिए उन विशिष्ट साधनों का निर्णय है जिनके द्वारा वे उपलब्धियां एक निश्चित समय में की गई क्रियाओं के परिणाम स्वरूप प्राप्त की जाती है। एक बार और समझ लीजिएगा, किसके अनुसार पाठ योजना में अभिप्राय उपलब्धियों की प्राप्ति के लिए उन विशिष्ट साधनों का निर्णय है जिनके द्वारा वे उपलब्धियां एक निश्चित समय में की गई क्रियाओं के परिणाम स्वरूप प्राप्त की जाती है। क्या है वो आपका कंठर है, बॉसिंग है, बिनिंग और तथा बिनिंग की बात करेंगे या कोहेन की बात करेंगे। तो हम सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि यह बॉसिंग के अनुसार पाठ योजना में अभिप्राय उपलब्धियों की प्राप्ति के लिए उन विशिष्ट साधनों का निर्णय है जिनके द्वारा वे उपलब्धियां एक निश्चित समय में की गई हैं, इन क्रियाओं के परिणाम स्वरूप प्राप्त की जाती है। तो ये जो किसके अनुसार है, आपके बॉसिंग के अनुसार है। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। अगला प्रश्न है, लघु पाठ योजना में शामिल है प्रकरण है, मूल्यांकन है, कक्षा एवं कर्म है या ये सभी हो जाते हैं। तो लघु पाठ योजना में क्या शामिल हो जाता है, तो आप सभी लोग जानते हैं लघु पाठ योजना में आपका प्रकरण भी शामिल होता है, मूल्यांकन भी शामिल होता है और कक्षा एवं कर आपका जो है कक्षा के साथ साथ आपका कर्म भी जो जो दिया गया है वो भी आपका शामिल होता है। तो लघु पाठ्य योजना में ये सारे चीज़ें जो है शामिल होते हैं। तो डी ऑप्शन यहाँ में हमारा सही हो जाएगा। इसके साथ ही अगला प्रश्न है कि मनोगामक शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति की किस पाठ्य योजना के माध्यम से कर पाना संभव है? व्यापक पाठ्य योजना, क्रियात्मक पाठ्य योजना, सूक्ष्म पाठ्य योजना या इकाई पाठ्य योजना। तो मनोगामक शिक्षण उद्देश्यों के प्राप्ति के लिए जिस पाठ्य योजना के माध्यम से कर पाना संभव होता है वह हमारा कौन सा कहलाता है? वह हमारा कहलाता है सूक्ष्म पाठ्य योजना। जी हाँ दोस्तों, मनोगामक शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति आपके सूक्ष्म पाठ्य योजना के माध्यम से कर पाना संभव होता है। क्योंकि किन उद्देश्यों की बात कर रहे हैं, मनोगामक शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति की बात की जा रही है, इसलिए सूक्ष्म पाठ्य योजना की बात करेंगे। सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न, पाठ्य योजना में जो शामिल सीमाएं होती हैं वह पाठ्य योजना में ज्ञान का शोषण होता है, शिक्षण प्रक्रिया का अधिक कठिन होता है, परंपरागत प्रशिक्षण विद्यालय में शिक्षक की पाठ्य योजना में लचीलापन का उल्लेख नहीं होता है, या ये सभी हो जाएंगे। तो पाठ्य योजना में जो शामिल सीमाएं होती हैं, सीमाएं भी जो होती हैं पाठ्य योजना में शामिल, तो सीमाएं क्या-क्या होती हैं? तो पाठ्य योजना में ज्ञान का शोषण होता है, शिक्षण प्रक्रिया का अधिक कठिन होना, परंपरागत प्रशिक्षण विद्यालय में शिक्षक की पाठ्य योजना में लचीलेपन का उल्लेख नहीं होता है, अर्थात ये सभी जो है पाठ्य योजना में शामिल सीमाएं हैं। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है जो आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में है कि इनमें से क्या दीर्घकालिक अनुदेशन योजना में सम्मिलित है? दैनिक अनुदेशन योजना, साप्ताहिक अनुदेशन योजना, पाक्षिक अनुदेशन योजना या वार्षिक अनुदेशन योजना की बात करेंगे। तो इनमें से जो आपका दीर्घकालिक अनुदेशन योजना में सम्मिलित होता है या आपको बताना है, या आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन में प्रश्न दिया जा रहा है, तो आप सभी लोग यहाँ पे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि टॉप ट्वेंटी में से आपने कितने स्कोर प्राप्त किया, साथ ही साथ इस मॉक क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और मैं आपसे मिलता हूँ डेली शाम को आपकी pedagogy की क्लास होती है सेवन पी एम पे, तो सेवन पी एम पे आप लोग लाइव क्लास के साथ माध्यम से अटेंड कीजिए, सभी क्लासेस अटेंड कीजिए, pedagogy की शिक्षा शास्त्र की बेहतरीन तैयारी कीजिए। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूँ आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।